लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और ट्रेल आइटिन को प्रेस करें कर दोड़ाय कीब़ाय कर एब अल्ट्रा चैनल्स कारएब करें होताँ कीब वाम आएप। झाल झाल आड़ो जय झाए हैं कि झाला जोच्टें लिए हैं चाला कि राओंने लिए हैं उय ज घूशाना कि रच्प प्यों कि रहिं हैं ख्रॉला कि जोिए हैं बाओंग मिझे खिणाने घ्क्तरॉ जाना है जाना है जी वो दारजलिंग से कोई जवाब आया है आज सवेरे की डाक से आया है क्या लिखा है वो ट्विशन वाली नौकरी मिलेगी न मुझे I am very sorry खना उस काम के लिए उन्हें किसी बोड़े प्रफेसर की ज़रूरत है नाजवान की नहीं ची लेकिन उन्हें मेरी जवाने पर क्या इतराज है सीता देवी कई अखर सुनो उस समझ आओगे लिखती है आपने मिस्टर खना के बारे में जो कुछ लिखा है सारी बाते मुझे पसंद है फिर भी एक बात आपने नहीं लिखी जो हमारे लिए बहुत जरूरी है अगर मिस्टर खना की उमर पचास के ऊपर है तो आप उन्हें फोरन हमारे हां ट्यूशन पर भेजी जी लेकिन अगर वो पचास से कम है तो हर्गेज ना भेजी मिस्ट सुना क्या सरफिली वरत है कुछ समझ भी नहीं आता प्रफेसर साहब अब मैं क्या करूँ ना जाने कितने जगा नौकरी की कोशिश कर चुकूँ मैं लेकिन कहीं भी ना मिले ये एक आखरी उमीती सो ये भी जी चाता है ये में की डिक्री फाड़ के फिक दूँ जानते हो गुसा करने के लिए बहतर रगों पर जोड़ डालना पड़ता है लेकिन मुस्कराने के लिए सिर्फ ग्याराप है सो वाई वेस्ट एनरजी बैठो, मैं तुम्हा लिए चाय मंगवाता हूँ जी नहीं प्रफेसर साहब शुक्रिया अब मैं चलू सुनो मैंने चार साल सिर्फ तुम्हा पढ़ाया ही नहीं बलके हमेशे आपने बहुत करीब समझा है देखो, शर्माना नहीं अगर पैसों मैसों किसी बहुतो जी नहीं, बिलकुल नहीं आप मुझे इतना करीब समझते हैं यही मेरे लिए बहुत नमस्ते प्रफेसर साम पिछली बार तो तुम अपना पॉंटन पें गिरवी रखकर पांच रुपए ले गए थी आप क्या लाए हो इस बार कुछ नहीं लाया कागा तुम्हे रोकडा देने से मुझे इंकार नहीं फिर भी हमारे धंदे के कुछ नेम होते हैं भाया तुम्हारे पास नौकरी होती तो सौ-दो-सो यू दे देता मगर इस बेकारी में तुम मेरी रखम लुटा सकोगे ये खातरी कैसे हो मुझे माफ करना कागा तुकलिफ दिया आपको कोई बात नहीं भाया कोई बात नहीं प्रुटा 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 प्रितम मा, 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 मा आज कैसी अपने लाडले की दोला रही है अरे, मा तुझे बुखा रहे क्या नहीं रहे, चुले के सामने से उठकर आ रही हूं न इसलिए अच्छा ये बता, तु उसके पास गया था और वही तेरे कालेज का दोस्त जो दो-तिन मिलों का मालिक बन गया है अब दीपक हाँ, हाँ, दीपक हाँ, गया था मा वहाँ कुछ बड़ी गप्पें हुई, खूब हाँसी मजाग चला याने वह भी तुझे कोई नोकरी नहीं दे सका दोस्त को दोस्त रखना चाहता है मा नोकर नहीं वापस में प्रफेसर साब के यहां भी गया था अरे हाँ, उन्होंने भी तेरी नोकरी के लिए किसी को लिखा था न उहां से जवाब आया कोई आया अमा उन्हें मेरी सब बातें पसंद आई लेकिन मेरा जवान होना पसंद नहीं सर्फ किसी बुड़े को नोकरी दिना चाहती फिकर ना कर बेटा आज नहीं तो कल आखिर कब तक नोकरी न मिलेगी तुझे चल, चल खाना खाले चल, मा चल तुने खाया मा? बहुत खाया बेटा पडोसन के बेटे का मुंदन था वो धेर सारे लड़ू दे गई थी बहुत भूख लगी थी मुझे माय तो सब के सब खा गई क्यों जहां साय देती है मा? तेरे घर में लड़ू आते और तु अपने बेटे के लिना रखते चल, चल, मा, चल, खा मैंने कहा न, मुझे भूख नहीं है मा, पेट में जगह हो तो खाऊ आज प्रफेसर साब में मेरी खुब आभागत की मा, रसकुले, चम-चम सेव गाठिया, खुब डटा के आ रहा हूं, मा सच? मैं नहीं मानती मा, मैं तेरे जिसे जूट थोड़ी बोलता हूं सच बोलता हूं, बिलकुल, देख, पेट भराओ मेरा सॉरी मा, मुझे मा क्या हुआ मा, क्या हुआ मा मर मोकथ मुस्चे बहाले करती रही है मा, च recipes में भुखार है मा, मा मा, क्या हुआ मा प्रीतम की मा म प्रीतम की मा प्रीतम की मा प्रीतम की मा मा मौसी् me मुझे, तु माँ का ख्याल लगो, मैं डॉक्टर को लेगर आता हूँ प्रोफेसर साब कान? खन्ना, क्या बात है? तुम बहुत परिशान नजर आते हो मेरी माँ बहुत बीमार है, प्रोफेसर साब बेहोश पड़ी है बेहोश? तो तो डॉक्टर वगरा कर लेजाओ, और देखो, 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 ये सितादियों को खत लिखती है मैंने, इसे फुर्सत में बढ़कर फारल पोस्ट कर देना जाओ, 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 जाओ मिस्टर खनना, मेरा ख्याल है, आपकी माँ को टीवी होगा टीवी? हाँ नहीं, नहीं दॉक्टर साथ, ऐसा कैसे हो सकता? आप पर से देखिए, अचानक टीवी कैसे हो सकता? अचानक नहीं हुआ, वो शायद अभी तक अपनी तख्रीफ आफ से चुपाती रही है इसलिए मर्स काफी बढ़ चुका है दॉक्टर साथ, मेरी माँ को बचा लीजी, मैं आपके हाथों बढ़क जाओंगा इस दुनियो में माँ के सवब मेरा और कोई नहीं, किसी भी तरह बचा लीजी, दॉक्टर साथ आप इतना परेशान ना हो, वो अच्छी हो सकती है आप उन्हें किसी अच्छे से सनिटोरियम में बज़वा देजी सनिटोरियम? लेकिन कैसे बज़ओंगा, कैसे बज़ओंगा, डॉक्टर साथ मैं बिल्कुल बेकार हूँ अच्कल I am very sorry Mr. Khanna, लेकिन मैंने आप से कहा है कि मर्स काफी बढ़ चुका है और फिर उनका इस घर में ज्यादा दे रहना अच्छा भी नहीं है अगर आप अपनी मा की जिन्दगी चाहते हैं तो उनको किसी सनिटोरियम में ले जाना बहुत जुरूरी है मा की जिन्दगी? हाँ, जितनी जल्दी हो सके, सनिटोरियम में ले जागी हो यह थेंक यू डॉक्टर ने क्या कहा बैटा? डॉक्टर ने अब आप अपनी मा की जिन्दगी चाहते हैं तो उनको किसी सनिटोरियम में ले जाना बहुत जुरूरी है अपनी तुम्हें रोक्रा देने से मुझे कोई इंकार ना तुम्हारे पास नोप्री हो तुछ तु सौ-दो-सो यह भीड़े अजरी खना उन्हें एक बुखे परफैस्सर के जरूरत है, ना जवान की नहीं उन्हें जवान की नहीं, बुढे आदमी की जरूरत है बुढे आदमी के जरूरत है झाल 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 छॉदूर लुखो मत, हनुमान सिंह नाम है मेरा, दोनों के हंटी-पती तोल के कर दूँआ। लेकिन सुनिये तो जाप रहो पर मैंने इसे पहले कभी नहीं देखा, तुम फजर शक करो मुझ पर हाँ, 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 फुदूल शक करता हूँ, हमेशे मुझे छोटे कद गाता ना दिया करती थी बेशर्म, बेहया, नालाया, पॉत्तमीज, आज देखता हूँ तिरे पुद्धे उठको किम्बे अपने बादा करता हूँ, दर्वादे बन करता हूँ पुकार कैसी, क्या हुआ, होते होते कुछ होई चला था, वालकिन इस लफंगे ने दर्वादा बं किया था, कि मैं पहुं दिया क्या, क्या, दर्वादा बं कर दिया बाहर से, भी तर गए, और खिर किया भी, क्या, लेकिन प्रफेसर साब, मैं तो आपको दूसरी कॉटिन में छोड़के गई थी, फिर यहां पर यह दर्वादा खिर किया, तुम सब जाओ यहां से, सुना नहीं, जाओ, जी मैं भी, तु इसकरिज गान, मुझे नौजवानों के चालचलन पर भरोसा नहीं, इसीलिए मैंने आपको यहां बुलाया था, जी बिलकुल, बिलकुल, लेकिन इस वक, आपको भी अपने चालचलन का यकिन दिलाना होगा मुझे, समझे आप, जी बिलकुल, बिलकुल, तो जवाब दीज आप इस कॉटेज में कैसे आए? मैंने आप से कहा ना कि दूसरे कॉटेज के बात्रूम में कोई था. नामुम्किन! मैंने अपनी आखों से देखा कि कोई वहाँ पर… मैं कहती हूँ नामुम्किन! मेरे हुकम के बिना वहाँ कोई कदम भी नहीं धर सकता! शायद ना धरा हो कदम, मैंने तो सिर्फ हाथ ही देखा था उसका. तो पूरी तरह हिजाज परताल क्यों नहीं की? जहां क्यों चलिया है? यह वह यूँ के वह हाथ जनाना था और… और क्या? यानि सिर्फ हाथ ही हाथ था, हाथ पर दर्जी की निशानी तक नहीं. क्या? उस तरह का हाथ उस कौटेज में कैसे दाखिल हुए? बहुत ही खतरनाक हाथ था देवी जी, इसलिए मैं सरपट भागा वहां से, सनाना हाथ से दूर रहने की आदत है मुझे. सच मुझ? जी, बिलकुल, बिलकुल. दरसल मुझे औरत जात से ही नफरत है, इसलिए मैं अब तक कवा रहा हूँ. अपने कौटेज में जाओ. जी. और फिर कभी इस तरफ ना आना? जी. अनुमान सिंग? मसके. कल सुबा साड़े छी बजे इने मेरे पास ले आना है. कल आपको सब काम समझा दिये जाएंगी. जी, बिलकुल, बिलकुल. तो औरत जात से ही नफरत है आपको? जी, पहलवान जी. और जात से ही नफरत है? इसलिए मैं एक खेके दवादबन हो रहा था. यह मैं तुम्हें कल समझाओंगा, पहलवान जी. जाए. नमस्ते. चालिस सेकेंड लेट हो, प्रोफेसर. जी, मैं, मैं. जब खुद तुम वक्त के पाबन नहीं, तो बच्चों को क्या खाक सिखाएंगे? जी, मैं आएंदा चालिस सेक जल्दी आजाया करूँगा. इस घर में तुम्हारी क्या-क्या जम्मेदारियां हैं, साफ-साफ सुन लो. दो छोटे बच्चे हैं. स्कूल में उन पर कड़ी निगरानी नहीं रखी जा सकती, इसलिए उन्हें घर पर ही पढ़ाओगे. दो छोटे बच्चों को? जी हाँ, पूरे आर्ट सो रोपर तनफ़ा दे रही हुएं आपको? जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल. तो जाइए, बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दीजी. हनमान सिंग गारी. और सुनिये, शाम को मुझे लोटने में शायद देर हो जाए. लेकिन ये लड़कियां तब तक कॉलेज से लोट चुक्यों होंगी, तब उन्हें संस्कृत पढ़ाई. संस्कृत? पूरे आठ सो रोपर तनफ़ा दे रही हुएं आपको? जी हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल. संस्कृत, जी हाँ. कम दीदी, लेट्स को. सुनिये, सुनिये. आप लोगोंने कल जान बूज कर क्यों शरारत की मेरे साथ? क्या बैर है आपको मुझ से? आंटी, आपको कुछ होकम दे गई हैं. जी हाँ, जाता हूँ, जाता हूँ. देखिए, मैं यहाँ नौकरी करने आया हूँ. किसी से बायर करने नहीं आया हूँ. सिर्फ हिल मिल के रहना चाता हूँ आप लोगों के साथ. हमसे किस तरह से हिल मिल के रहना चाते हैं आप? संस्कृत पढ़ा के? जी, वो तो पढ़ानी होगी. आपकी आंटी का हुकम जो ठैरा. दीदी, यह हमसे हिल मिल के रहना चाते हैं. खुकमते गुलाम है ना आप? जाए, आंटी का हुकम पुरा कीजिए. कम. अच्छा. क्या नाम है तुम्हारा? बंटी. बंटी. और तुम्हारा क्या नाम है? तुनू. मुझे यहां किम बुलाया गया है? जानते हो तु? हमें पेटने के लिए? पेटने के लिए? किसने कहा ये? बड़ी दीधी ने. बड़ी दीधी कहती है कि पौंगा पंडिट अंटी से भी ज्यादा पेटेंगे. पौंगा पंडिट? हाँ, वो आपको कहती है, पौंगा पंडिट. बेलकुर जुट बोलती है तुम्हारी दीधी. मैं तुम लोगों को कभी नहीं पीटूँगा कभी नहीं पीटेंगे कभी नहीं पीटूँगा बेटा कभी नहीं चलो चलो अपनी किताबे लाओ देखें तुम लोग क्या सीखें अभी तक पूंगा पंदित चली गर्ड बॉय, I got it जयरांदी के पजाले दी जयरांदी के पेटा जयरांदी JCAR यरप खुलि criticism संसु की किताब festivals को चपचानiousल कोई चोटे किताब चाईए जिसे संसु सिखी जा सबीक बाल संसु करें आल संसु करें शुर्यका किरन विक्षमूलम विक्षकमूल विक्षकमूल, विक्षकमूल आटी की आनी का टैप हो गया, अगर पॉंगा पंडिता शामिल हुआ तो तो उल्डे हमारी मुसीबत हो जाएगी, पॉंगा पंडित के लिए ही तो सारा प्रोग्राम बनाया है किसी ना किसी तरह उसे शामिल करना ही पड़ेगा, तुम पूरी कोशिश करना हो, अच्छा बाले काओ, वहां क्या कर रही हो, जल्दी से इधर आओ आगा है प्रोफेसर साहाब, हम आ गए बैठो कहिए, क्या हुक्म है आज बड़े मिठे ढंक से बात कर वही हो, क्या बात है आपने कहा था न, क्या आप हमके हिल मिल के रहना चाहते हैं दिलो जान से चाहता हूं बाली के, दिलो जान से प्रोफेसर साहब, इस वक सैस्ट्रिक पढ़ने का मूड नहीं है यानि के मुझे नौकरी से निकलवाने का मूड है तुम लोगों का नहीं नहीं प्रोफेसर साहब, आंटी के आने में तो भी बड़े देर है तब तक संस्कित का मूड बन जाएगा और अगर मूड नहीं बना तो आंटी की तरह आप भी शक की दिमाग के हैं आपसे हमारी कभी नहीं पटेगी कैसे रूखी किसम के इंसान होते हैं ये बुड़े ये बुड़ा बड़े चटपटे किसम का इंसान है बाली के यकीन करो हाँ यकीन करें, संस्कृत के सिवाए आपको कुछ सूचता ही नहीं आपकी जिन्दा दिली की उमर बिलकुल नहीं तो क्या जवान है या? शकल से ना सही लेकिन दिल से जरूर हूँ जिन्दा दिली का तालुक दिल से होता है उमर से नहीं नहीं अच्छा, तो अभी पता चल जाएगा कि उमर ही से जिन्दा दिली है बुरे क्या, खाक जिया करते है कि उमर ही क्यार गिले ये नदर है क्या नशले प्यार में खोए खोए में अमारा रों रों देते हमारा ही जमाना है हाई हम पर थे जवानी और दुनिया थे दिवानी किसके हम ही थे दिलदार कोई करता था हमसे प्यार हमारा भी जमाना था हाई हम परति जवानी ये मत वाली चंचल आखे देखे सपने बागल आखे गुजरा बजबन चाई बाहरे ये उमर है क्या रंगेले ये नजर है क्या लशेले प्यार में खोई खोई नए हमरा रूम रूम पेचेंच अमरा ही जमना है ये उमर है क्या रंगेले कि दम है जब तक जीवन अपना अरे जान है जब तक सब कुछ अपना दिल की बाते सुन लो अपको दिल की बाते सुन लो अपको आखों की दुबानियों हाए हम फर्त जवानी और दुनिया थी दिवानी किसके हम भी थे दिलतार कोई करता था हमसे प्यार हमारा भी गमाना था हाए हम फर्त जवानी जीवन क्या ही हसते रहना मन मौ जोले बैते रहना चुपके बैठो माने नहां चुपके बैठो माने नहां पते वो पुरानी है ये उमर है क्या रंगेले ये नजर है क्या नशले प्यार में खोए खोए निन हमारा रूम रूम पेचन हमारा ही जमना है ये उमर है क्या रंगेले हमने माना हम पे खिजा है फिर तो अपना फिर भी जवा है अहां पुडे मुना देखो दिल को देखो छोड़ो ये नादानी आय हम कर थी जवानी और दुनिया थी दिवानी इसके हम भी थे तिल दार कोई करता था हमसे प्यार हमारा भी जमना था ये उमर है ग्यार के लिए ये नजर है क्या लशे ए क्यार में खोए खोए नैं हमारा रूम रूम बेचन हमारा ही जमना है हमारा भी जमना था हमारा ही जमना है, हमारा भी जमना था तो जे सबत पड़ा रहे हैं आप लड़कियों को? जे, मैं.. आपने कहा था आपको आरतजास से नफरत है क्यों? पाज बाज बाज ने क्यों.. हनमायम सिंग! मालकेंज.. सुबा साथ से पहले प्रोफेसर को स्टेशन पहुंचा दो! स्टेशन? बस-बस.. सुबा आठ बजे गारी जाती है.. अब हमें आपके कोई ज़र्वत नहीं.. सुनिये तो.. मैं बस सुनना नहीं चाहती.. और तुम.. जरा अंदर तो चलो.. अब मैं तुझे सेनिटोरिय में कैसे रखूंगा मा.. कैसे रखूंगा मा.. बाए बाए प्रोफेसर साथ.. आप चाह रहे हैं प्रोफेसर साथ.. इनके जाने से तुम लग बहुत खुश हूँ.. आप नहीं जाएंगे प्रोफेसर साथ.. ये लड़कियां.. आप से जितनी नफरत करेंगी.. उतनी ही ज्यादा तनुखा मिलेगे आपको.. तुम लोग जाओ.. कॉलेज जाने के तयारी करो.. हरिया.. प्रोफेसर साथ का सामान कॉटेज में ले जाओ.. आप जाएए.. बच्चों को परहाईए.. अजीब बुर्या है.. कभी निकालती है.. अब ज्यादा दिन नहीं टिकेंगे आप यहाँ.. क्यों मुझसे बैर करने पे तुली हैं आप.. अभी जे घबरा गए.. बहुत हस्ती हैं आप.. यह तो कुछ भी नहीं.. जिस दिन आप और भी ज्यादा बेयाबरू होकर निकलेंगे.. उस दिन जीब भर के हसूंगी मैं.. वो दिन जब आएगा तब आएगा.. उससे पहले एक दिन बहुत रोहेंगी आप.. मुझे रुलाने वाला.. आज तक कोई पैदा ही नहीं हुआ.. अच्छा.. चनाब.. देख लीजेगा.. कौन रोता है एक दिन.. मैं या आप.. देख लेंगे.. देख लेंगे.. दालो.. और दालो.. कॉलर की प्यास खाड रहे है या बैंगन.. और बार ही काटो.. यह आपको बन्ना सिखाते है.. कमबग कहीं के.. अच्छी बली बंबई में कॉलिज में पढ़ती गी.. खसकर यहां आगे.. तो अब भी क्या विबड़ा है.. यहां किसी कॉलिज में दाफिल हो जाने.. वो अर्मन माबाब किसद गया मरती.. अब कॉलिज का नाम लिया.. तो शहीदो में नाम लिखाना पड़ेगा.. जलाब बैठा से.. तुम नहीं जा सकती.. मुझे छुटी है फूला नी.. तीता को छुटी होने में अभी देर है.. मैं दब तुक लॉट आउंगी.. लॉट आउंगे तुम नहीं जा सकती.. आंटी को पता चल गया.. तो मैं उन पो क्या जवाब दूंगे अपना.. पुल्डानी.. कर्णल साब का बटलर.. कॉमल.. अगर मैंने अंडी को बता दिया तो.. ठिकरना करो.. मैं जल्दी लॉट आउंगे.. कॉमल.. कॉमल.. तेलवास्टा साथ.. मेरा कोट तयार.. यस सर.. थोड़ा सा काम बाती.. बड़ा ही अजीब कोट आपने बनवाया था.. दोनों तरफ पहनी एगा.. जी.. एक तरफ जवाने के लिए.. और दूसरी तरफ बुढ़ापे के लिए.. जी.. कोई अतराज है आपको.. जी नहीं.. मैं ट्राल ले सकता.. जरूब.. आईए.. आईए.. यहाँ परसे तंग है.. यह जीन्स.. और कमर परसे धीली.. क्या बना दिया है.. वो सब ठीक हो जाएगा.. आप बिलकुल फिकर ना करें.. मिस्नीना.. क्या फिकर ना करूँ.. बार बार चक्कर लगाने पर भी.. कोई ना कोई नुक्स निकल ही आता है.. आप ख्याल रखियेगा.. वो सब ठीक हो जाएगा.. मिस्नीना.. कब तक ठीक कर देंगे आप इसे.. बस दो दिन में.. तो ठीक है.. बुद को दो बज़े आँगी.. मैं इसे लेने.. वेरी वेल मेडम.. क्यला माश्य साफ.. कोट आपने बहुत अच्छा बनाया है.. सिर्फ इसकी लंबाई जरा कम कर दीजिये.. इतना करीब.. बिल्कुल कर दूँआ साफ.. मैं भी बुदवार कवाऊंगा.. दो बज़े के करीब.. वेरी वेल साफ.. टेलर मास्टर.. इधर आना जरा.. येस माडम.. मेरा दुपट्टा कहा गया.. दुपट्टा.. हा.. जीस पहनते वक्ते हैं.. ये अंदर तो उता रहा था मेने.. कहा गया.. मैं कहती हू.. ऐसे लफंगे लोगों को तुम अपने आने ही चूदेते हो.. वो अपना कोट लेने जरूर आएगा.. तब मै.. तब को मारो गोली.. मुझे अभी अपना दुपटा चाहिए.. ऐसी हालत में.. मैं घर कैसे जा सकती हूँ.. एक तर्कीफ.. कमीश का कपड़ा.. ए मिस्टर.. मैं.. हाँ.. तुम.. ये तुम्हेरे गले में क्या है.. रस है मेम सहब.. रस.. तांसन हिर्णियों को खेज लाते थे.. मैं हसीनों को खेज लाता हूँ.. अपने करीब.. मैं इस दुपटे की बारे में पूछ रही हूँ.. मेरा दुपटा मालूम होता है.. शायद.. बड़ा ही आशिक मिजज है कमबक्त.. देखी मेरे कोट के साथ लिपटा हो चला है.. तुम सीधी तरह से मेरे दुपटा देते हो है.. मैं बुलाओ पुलिस को.. बुलाई.. जरूर बुलाई.. पुलिस हम दोनों को ठाने ले जाएगी.. और वहाँ आपको अपना नाम और पता लिखवाना पड़ेगा.. कुछ भी कहिए.. अब तो पुलिस से दिलवाएगी आपको ये दुपटा.. जी.. सुनो.. सुनो.. तरस खाओ मुझ पे.. मैं बिना दुपटे के घर गई.. तो घर वाले क्या कहेंगे.. कहेंगे वाएंगे कुछ नहीं.. सिर्फ दो-चार थपड लगाकर आपके ये गुलाबी गाल सुर्ख कर देंगे.. मेरा दुपटा वापिस कर दो.. मैं तुम्हारे हाद जोड़ती हूँ बाबा.. सिर्फ हाद जोड़ने से काम नहीं चलेगा.. आँखों में आशु छलका कर आपको गिरगड़ाना होगा मेरे आगे.. इंसान नहीं.. जानवर हो तुम्हें.. मुझे थपड़ खाना मन्जूर है.. तुम्हारे आगे.. कभी नहीं गिरगड़ाओंगी में.. कभी नहीं.. ए.. नहीं रोई.. सुनिये.. क्या है.. नहीं.. विम्ला.. ओ.. तो लिखिये.. लिखे.. प्रीतम.. प्री.. चौके नहीं.. मेरा नाम.. लिखे.. क्या देख रही है आप.. तुम्हारे इस शबले कुई जानी पहचानी सी.. मैने तुम्हें कहीं देखा है.. जी.. जरूर देखा है.. कहा.. सपनों में.. आगे क्या लिखना है.. अगर आज.. तुम मेरा डुपट्टा वापस.. ना करते.. तो जानते हो.. मुझ पर क्या गुजरती.. जानते हो.. मुझ पर क्या गुजरती.. नीचे अपना नाम लिख दो.. लिख दीजिये.. आपकी.. प्रीमिला.. आपको नीना कहकर फुका रहा था.. लिखे.. लिखे.. यह रही डुपट्टे की रिसीट.. यह रही आपकी कौपी.. यह रहा मेरा पैल.. और यह रहा आपका डुपट्टा.. यह आपने टेलो मासे से लिए.. मैं से वापस कर दूना.. कोई.. अपपू.. प्रीहर कला सीप कर लोट रही हो.. अगर आपको घर चलना तो जल्दी आये.. किन्तु इतनी जल्दी भी क्या.. चलो ड्राइवर.. बालिके.. इसमें नाराज होने की कॉमसी बात है.. गुढ़ाबे में.. चलो ड्राइवर.. उत्रो.. नीचे उत्रो.. 20 मिनिट लेट हो.. ये देर कैसे हुई.. ये बेबे नीना.. क्या किया इसने.. कहा गयी थी ये.. फूल रानिंग.. जवाब दे मुझे.. जी.. कही नहीं.. कही नहीं.. सच सच बता.. वरना खाल खीच लूंगी तेरी.. लड़की ने जुरूर आज.. जुरूर आज कुछ हुआ है.. जी हा.. हुआ है.. क्या हुआ है.. आप ही क्यू नहीं पता देती.. जी.. मैं.. आंटी.. जी.. दरसल.. मेरी वज़े से इन सब को देर हुई है.. दोपहर को शहर गया था.. सोचा बापसी में गाडी में लिफ ले लू.. बूड़ा आदमी जो टाहरा.. रास्ते में एक दो चीज़े खरीदने क्लिए.. मैंने गाडी को रोका भी.. आप सच कह रहे हैं.. जी बिलकु.. बिलकु.. हर कदम पे अपनी ही वज़े से देर हुई है.. कसम ले लिजी.. आएंदा कभी इस तरह देर ना कराये गए ने.. आप नहीं जानते.. कैसे कैसे ख्यालत आते हैं मेरे दिमाग में.. जल्ला कहेंगी.. शायद आप इन्हें गलत समझ रही है.. माना के इनका बरता बड़ा सक्त है.. लेकिन.. यह सक्ती शायद मुहबबत की वज़े से हो.. मुहबबत.. आंटिक और हमसे.. देखा नहीं आपने.. आप लोग 20 मिनिट नहीं लौटी.. तो कितनी परेशान हो गई वह.. आपके सिवाए इस दुनिया में और है कौन उनका.. शायद आप इक लिए उनने अभी तक शादी नहीं की.. उन जैसी डिक्टेटर से शादी करता ही कौन.. मर्द हमेशा उनके साय से भी दूर रहे है.. मैं नहीं मानता.. मैं नहीं मानता.. पड़ी लिखी है.. दौलत मन है.. जमानी में खुबसूरत भी रही होंगी.. चाहती तो आसानी से शादी कर लेती.. लेकन अगर कर लेती.. तो आप लोगों की देख बाल कौन करता.. हमारी धेल बल सिफ छे महीने से कर रही है.. समझे आप.. छे महीने से.. जी हाँ.. छे महीने पहले हमारे माबाब जिंदा थे.. हम उनके साथ.. इस नरख से बहुत दूर थे.. आप आंटी की चमचागिरी कीजिए.. लेकिन हमारे सामने नहीं.. हम उनसे नफ्रत करते है.. और आप से भी.. शुक्रिया.. बढ़ाय पॉंगा पंदित.. उसका खयाल है.. कि वो आंटी को समझता है.. कल ही समझ जाएगा.. आज देखा.. में क्या बना है फुलानी.. वही तुम दोनों के लिए.. फ्राइट टमाटर.. सलाथ की पतिया.. एंड बॉर्ली वाटर.. बॉर्ली वाटर.. यस.. जद देखो.. तक जौ का पानी.. और ये कर्दिक घास.. हमें इंसानी जानवर.. बस करो.. पूरा भर दो.. लिकिन आंटी.. में इस सब कैसे.. सब पीना पड़ेगा.. एक बून नहीं छोड़ सकोगी.. समझी.. तुम्हें जो कुछ कहा.. मैंने सब सुन लिया.. तुम्हें जो का पानी पसंद नही.. गरम और तेज़ खाने पसंद दे.. गरम और तेज़ खाने.. तुम्हारी मा को भी बहुत पसंद दे.. दो दिन के लिए.. हमारे यहां महमान बन कर आई थी.. और मेरे भाई को ऐसा फांसा.. कि सारे खानदान की मर्जी के खिलाफ शादी की उसे। जो मा इस दुन्या में नहीं उसे बुरा भला ना कहिए आंटी। तुम भी बिलकुल अपनी मा पर जा रही ह। इस तेजी का मैं तुम्हे वो मज़ा चखाऊंगी। आंटी। रामश। क्या कहना चाहती ह। वो क्या। उनका खयाल है आप बड़ी खुबसूरत हैं। उन्हें आपके शकलों सुरत अच्छी लगती हैं। क्या। जी हां। उस दिन कहा कि जवानी में आप बड़ी खुबसूरत रही हैं। उसकी यह मत। मैं उसे। कौन है वो, मर्द या औरत। मर्द, प्रोफेसर सहाब। प्रोफेसर। प्रेमा। प्रोफेसर को फॉरण बिलाओ। फॉरण। आज पॉंगा पंडित की छुट्टी। जल्दी खाओ, कालिज का वक्त हो रहा है। चूले में जाये खाना। हमें भूगा रहना पसंद है। आपने मुझे बुलाया। तुम्हारी ये यूमत। जी। तुम्हें मेरी शक्ल सूरत अच्छी लगती है। कै ये सच है। जी नहीं, बिलकुल गलत। तो क्यो नट्टिया जुट बोलती है। तुमने उनसे कहा है कि मैं जवानी में खुबसूरती। जी। बात ये थी कि उसक्त मैं उन्हें समझा रहा था। जवानी और खुबसूरती के बाते। ये गंदी बाते समझा रहे थे तुम उनको। जी नहीं, मैं समझा रहा था कि आप उन्हें कितना चाहती हैं लेकिन उसने मेरे खुबसूरती गजेकर कैसे आया जी, उन्हें समझा तो यह कहना पड़ा कि आप जवानी में काफी खुबसूरत रही होंगी चाहती तो अच्छी से अच्छी जगा शादी कर सकती थी और अगर आप शादी कर लेती हैं तो आज मा की जगा लेकर उन लड़कियों को कौन पालता उस वरत का नाम न लो मेरे सामने मा की नहीं, बाप की जगे ली है मैंने जी घलती हुई मुझसे बाप ही की जगा ले सकती हैं आप बैठिये शुक्रिया उन लड़कियों ने जरूर मुझे बुरा भला कहा होगा शायद इसलिए आप समझा रहे थे उन्हें जे नहीं, उन लड़कियों ने तो कुछ नहीं कहा मैं यूही समझाने लगा यूही, यूही क्या बस आपकी तारिफ करने को जी चाहा इसलिए बैठे बिठाए, मेरी तारिफ करने के जी क्यूं चाहा आपका नगाने क्यों, बस चाहने लगा आइंदा मेरी तारिफ करने को जीना चाहे आपका समझे जी, बिल्कुल, जिन्दगी पर तारीफ नहीं करूँ, अब जाओ, बच्चे को पढ़ाना जाएए सुनिये वैसे जी चाहे तो कीजी तारीफ, लेकिन वो खुबसूरती, जवानी वाली बाते, समझ गया ना? जी, समझ किया, बिल्कुल समझ किया यह सब क्या हो रहा है? अपनी किताबी ले क्यों नहीं बैठे तुम लोग? प्रोफेसर साब, आज आपको छुट्टी मिल गई ना? छुट्टी? आपको छुट्टी तो हम कभी छुट्टी कैसी छुट्टी? बड़ी देदे कहते थी, आज पुंगा पंडट को छुट्टी मिल जाएगी तो मेरी छुट्टी कराने के लिए वो गुल खिलाया मेम साहब ने चलो चलो, कोई शुट्टी नहीं, कोई शुट्टी नहीं किसा पर रिकलो, बड़ो, बड़ो उंगा पंडट कहती है मुझे मेरी जीन्स ठीक कर दी आपने? आपकी मर्जी के मतारिक मेड़म नूर मेम साहब की जीन्स केविन में पहुंचा दो ट्राइल लीजे, खुश हो जाएंगी अब आप उज दिन आपने आपने अजी भरकत की यह रहा आपका कपड़ा कपड़ा? यह तो मैंने उन मेम साहब को दिया था और उन मेम साहब ने मुझे दिया अब तो समझगे न, तुम हमारा रिष्टा समझ गया ता बिल्कुल समझ गया वो कोड तयार है आपका सुनो, जी नीना दियर हेलो तुम यहाँ? जहाँ तुम, वहाँ हम तुम्हारी यह हिम्मत शांती, शांती यह चिठी आपके घरवलों तक पहुँच जाए यह तो आपना चाहती होंगी हाँ? दो इदर आई आईये तुम, मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है हाई Sir यह रहा आपका कोट और यह चेंज Thank you very much वह दूसरा बंडल जल्दी से तयार कर ला अभी लहाँ क्या चाहते हो तुम? आपका मधूर साथ चाहता हू क्या मतलब? फिलहाल जीवन भर का साथ नहीं चाहता सिर्फ पल भर का इस दुकान से बाहर तक आप मेरे साथ चलेंगी हर्गीज नहीं जाएंगी तो जरूर नहीं कहते हूंगे शांती शांती यह आपका दूसरा बड़ल तैंक यू सौमच तैंक यू सौमच तैंक यू आओ डियर कम कुछ खयाल ना करना टेलर मास्टर साहब हमारा तो यह सिलसला पिछले जनम से है समझ गया सर बिलकुल समझ गया मेरे कपड़ी, मेरे कपड़ी कहां गए यह चा रहे है मैं बंडल देते हूं यह नहीं रो यह गिरगड़ा है शायद मिल जाए मैं गिरगड़ा हूं तुम्हारा सर सरे तसलीम हम है जो मिजाज यार में आया बात तो जब है यह फरमाश प्यास्या अ क्या मैं बात बात मैं चली मैं चली पीछे पीछे जहां ये न पूछो किधे ये न पूछो कहां सजदे में हुसन के जुक गया आसुमा लो शुरू हो गई प्यार की दास्ता सजदे में हुसन के जाओ जहां कहीं आखों से दूर दिल से न जाओगे मेरे हुजूर सजदे में हुसन के जुक गया आसुमा लो शुरू हो गई प्यार की दास्ता मैं चली मैं चली पीछे पीछे जहां ये न पूछो किदे ये न पूछो कहां मैं चली मैं चली पहके कदम चाहे बेके नजर जाएंगे दिल लेके ज़ाएंगे जाएंगे दिल लेके चाहें प्यार की राहों में प्यारा सफर हम खोब जाएं तो क्या है फिकल मैं चली मैं चली पीछे पीछे जहां ये ना पूछो किदे ये ना पूछो कहां सजदे में घुस्न के जुग गया आसमा लो शुरू हो गई प्यार की दासता मैं चली मैं चली मैं अपनी नाजक उंगलियों को बेकार तकलीद दे रही है आप असली खत तो यह है भाई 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 आमाला सारी बत्थीयां जलादा ना सू आमाला ना सू आप तुम जाओ आपने मुझे याद किया क्या मैं क्यों तुम्हें याद करने लगी मेरा मतलब है के आपने मुझे बुलाया हाँ बैठे ना आप यहाँ अच्छे तो हैं जे बिलकुल मैं कल सवेरे बाहर जा रही हूं जी आप वहाँ नीचे कुछ पढ़ रहे हैं क्या जी नहीं यूही देखिये मैं क्या कह रही थी मैं क्या आप कल बाहर जा रही है हाँ नीना के पिता यने के मेरे भाई प्लेन एक्सिडेंट में अपने पतनी के साथ खत्न हो गए बंबई में रहते थे वो वहाँ उनकी काफी जादा थे जो इन बच्चों के नाम करानी है लेकिन उसमें कुछ कानू नहीं जगड़े है जी उसी सिलसिले में एक बड़े वकिल से मिलने में बाहर जा रही हूं शाद एक दू दिन लग जाए मेरे ख्याल है मैं आप पर भरोसा कर सकती है आप मुझ पर भरोसा करें यह दो खुशकिसमती है मेरी उन लड़कियों पर नजर रखिएगा कड़ी नजर बिलकुल कड़ी साहब बिलकुल अब जाओ अच्छ देखिए मेरे बारे में यहने कुछ बर्स पहले मैं कैसी थी उस बात का दिक्र लड़कियों से बिलकुल नहीं करूँगा बिलकुल नहीं उस बारे में खुद भी नस सोचिए जी जी माजी इतने रुपे कुले पड़े है अरे मेरे बेटे ने भेजे हैं पूर तीन सो है वो बहुत बड़ी तनखा लेता है अब तो सोचो तो जरा माय ठैरी बुडिया इतने ठैर सारे रुपे कहां खर्च करूंगी भला पर वो भेजे बिना नहीं मानता आखों में एक है मेरा बेटा जी चाहता है बस दिन रात देखते है रहा बड़ी सुन्दर है क्या अरे आया तो था यह मुझे छोड़ना है तब शायद तुने उससे नहीं देखा जी ने ठर मैं उसकी ख्रटू दिखा देखा यह देख क्यों सुन्दर है ना जी जी हम बहुत बहुत हनुमान सेंग सब काख़ात ले लिये यह यह जरा इनका ख्याल रखेगा जी बिल्कुल बिल्कुल बीदी बालीके विध्यालाई से छुट्टी है विध्या से नहीं चलिए संस्कृत पढ़िए अच्छा पालीक ऑफ चलिए है मेम साब हम दोनों को एकी ज़ोर से बांदना चाहती है बांदो बांदो शौक से बांद एए गुल बदन एग गुल बदन यह बंद रहें पंदाने पशाने का शिकर रहा रगे गुल से बुलबुल के पर बांते हैं आप की तारीफ? ये मैं नहीं जानती है इन्हें ऐसा चमजा कर लेती हैं जी दरवसल इन्होंने ये ख़त लिखकर मुझे यहां बुलबाया पढ़िए पढ़िए नहीं अब तो ये किना है आप लोग को अच्छा तो ये बात है तो समझी बंचा जीती रहो जीती रहो खाख समझी तुम लोग दरसली आदमी बढ़ना दीदी कौन है ये यह क्यो बनाए तुमने इन्हें इस लिए कि इन्हें इश्क हो गया क्या? मुझ सा नहीं मेरे गाने अच्छा तो तांसनी दावा भी है हुजूर को तो शुरू हो जाए सहाथ फारन शुरू हो जाए है फारन शुरू हो गया कहिए गले से गाओं या दिल से अपने सर से भीजे गुल बदर इस सहाब यहां से गुल होने का क्या लेगी? गुल तो यह हो नहीं सकते है हाँ काटा जरूर है जी क्या? तुम्हारा स्थर हाँ फूलों की महक काटों की चुबन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से महबत ना हो जाए कहीं आज किसी से महबत ना हो जाए ए गुल बदर ए गुल बदर फूलों की महक काटों की चुबन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए किसी से मुड़ पर आ गई जिन्दगानी कि हपिपत न वन जाए मेरी कहानी किसी से मुड़ पर आ गई जिन्दगानी कि हपिपत न वन जाए मेरी कहानी जब आहें भरे ये ठंदी पवन सीने में सुलग उठती है अगन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए क्या आजीब रंग में सज रही है खुदाई के हर चीज मालिक ने संदर बनाई क्या आजीब रंग में सज रही है खुदाई के हर चीज मालिक ने संदर बनाई नदिया का चमकता है दरपन मुकडा देखे सपनों की दुलहन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए मैं तुमी से यूँ आँखे मिलाता चला हूँ के तुमी को मैं तुम से चुराता चला हूँ मत पूछ मेरा दीवाना पन आकाश से उची दिल की उडन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए ए गुल बदन ए गुल बदन पूलों की महक काटों की चुबन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए नीना इससे पहले भी मने तुम्हे बहुत परेशान किया पर तुम कभी ना रूए लेकिन आज आज से पहले तुम इतना परेशान कभी भी ना कर सके मुझे लेकिन आज आज तुम रोई हो सोचा था जब तुम रोगी बड़ी खुशी होगी मुझे लेकिन आज आज तुम्हारे आँसों देखकर एक बोच सा है मेरे दिल में तुपी बता दो ना कौन हो तुम आज सिर्फ इतना कह सकता हूं तुम्हारा दश्मन नहीं हो मैं सुनिये यह गेन मेरा है यहां कैसे आया उनके करकट खेल रहे थे हम लोग तो संभाल के क्यों नहीं खेलते बाल बाल बचके है मेरे सर तूट जाते तो जे नहीं तूट ही नहीं सकता बड़ा मजबूत गेन्द है वो अच्छा जरत देखूं तो इसकी मजबूती थेंक्यो अरे यह साब कहां कहां अरे माप रे सच मुच बड़ा मजबूत गेन्द है बिल्कुल नहीं टूटा मान गए देवी जी आपको लाई ये गेन वापस कर दीजे लड़कें से लचने का नतीजा तो मालू हो गया ना आपको जहां मगर चोट खाने के बाद अब गेन तो क्या गेन का साय भी यहां तक नहीं आएगा लाई ये गेन वापस कर दीजे प्लीज थैंक यू वरी मच रीटा आँटी कौन था वो मर्ड आँटी वो बेहया लड़की दिन दहारे वो मर्ड तुमारा हाथ था में खड़ा था आँटी मैं उसका गेन वापस कर रही था फसूल शकर रहा मैं खूब समझती हूँ आजकल के लड़कियों को जरा नजर हटाई नहीं कि लगी दिखाने अपने लच्छन और आप मैं आपसे कह गई थी कि लड़कियों पर कड़ी निगरानी रखना फिर वो मर्द यहां कैसे आया वीटा ने ठीक ही कहा था उसका क्रिकेट बॉल यहां आपड़ा था वो बॉल एक बहाना था वो लोग आपस में क्या बाते कर रहे थे आप इतनी दूर खड़े खड़े कैसे जान सकते हैं मैं जानता हूँ ऐसी वैसी कोई बात नहीं हूँ रीटा एक भली लड़की है बहुत स्यारा सकती बरती जाए बात बात पर शक किया जाए तो अच्छी भरी लड़का भी बिगड सकती है सिर्फ प्यार और नर्मी से ही बच्चों चुप रहे हैं आप हस्ते बड़े जा रहे हैं हमारे घरे और मामलात में दखल देने वारे आपकोन होते हैं तुम्हों अन्टी आई फूल रानी जी आई मालकिन दो दिन तक रीटा का खाना पिना बंद 2400 घंटे उसे कमरे में बंद रखो समझी खाना पिना बिलकुल बंद तेंक यी प्रफेसर सहाब कोई बात नहीं कोई बात नहीं अभट जाये बीच मैंसे मैं इसलमा खराम के खाल खिच लूगी मेरे हुकम के खिलाम खाना ने जराता बहन के लिए इतनी सी उमर में मुझसे धोके बाजी करता है धोके बाजी नहीं तो क्या प्यार करेगा एक चलाद के साथ कोई प्यार करता है चलाद? तुमने मझे चलाद कहा? जी हाँ चलाद कहा एक मासुम बच्चे को जो इतनी बेरहमी से पीटे जलाद नहीं तो और क्या है निकल जाओ, फॉरान निकल जाओ यहां से जी खिया मत चाहता हूँ मगर याद रखी सिर्फ प्यार और नर्मिर से आप बच्चों को अपना फर्मा बर्दार बना सकती सलम से कभी न बना सकेगी कभी न तया werd जवाण उर्माट यह गैरो आप जवाणी काफी खुब्सूरत रही होला तो अच्छी सच्छी जगा शादी कर सकती थी जेम नगर में बनाओं की घरमर्ट नचिके सब भने साँ इदर आईये जी आपने मुझे क्या समझ रखा औंदर आईये आपसे मुझे बात करनी है अंदर आईये जी आया बिल्कुल आया बिल्कुल आया क्यूं? आप मुझे बहुत बुरी समझते हैं न? मैं कहती हूँ आप मुझे नहीं समझते, बिलकुल नहीं. शायद. मेरा मतलब, आप जो आप मुझे समझते हैं गलत हैं. पहले आप मुझे ठीक समझते थे. कब? उस दिफ, उस दिन जब आपका मन चाहता के मेरी तारिफ करे, उस दिन ठीक समझा था आपने मुझे. शायद. शायद क्या? मैं कहती हूँ आप मुझे वही क्यों नहीं समझते, मैं जलाद नहीं। समझे आप मैं जलाद नहीं। अगर आपने मुझे जल्लाज समझा, तुम्में सीता देवी, सीता देवी, मैंने तो सब कुछ गुस्सने कह दिया था कल आपको बंबई जाना होगा क्या? बंबई? हाँ, वहाँ नेना के नाम जो जायदात करानी है उसी सिलसले में वकिल वगरा से मिलना है, बड़े भरोसे का काम है आप ही ने कहा था ना, कि मैं आप पर भरोसा करूँ, यह खुशकिसमत ही है आपकी जी तो फिर कल ही जाएए, बड़ा जरूरी काम है, कोई दिन बाद हम भी आएंगे वहाँ आप जाएंगे ना जी चाहूंगा नॉर्मल नॉर्मल, मा अची हो गई, मैं फिर से जवान हो सकता हूँ जवान, तो आप क्या भी बुढ़े हैं जी, जी नहीं, मेना मतलब है के मा की फिकर में जवानी में ही बुढ़ा बना दिया डॉक्टर साथ, यह बताईए मा बिलकु ठीक हो गई है घवराने की कोई बात नहीं, पहले से बहुत बेतर है कुछ दिनों भी बिलकुल अच्छी हो जाएंगे अच्छा थांक्यू डॉक्टर प्रीतम यह क्या है? मा हो मा वह वहां मुझे नाटक खिलना पड़ता है, मा उसके लिए नकली दाड़ी खरीती तुम बच्चों को पढ़ाने गया है या नाटक खिलना यह तो मुसीवत है, मा पढ़ाने के साथ मुझे नाटक भी खिलना पड़ता है तुझ जल्दीसे ठीक हो जा, मा मैं फोरा नाटक खिलना बन कर दूँगा, बहले ये नौकरी चली जाए ऐसा ना कहा बिटा, बड़ी मुश्किल से तुझे ये नौकरी मिली है तो मेरी बिलकुल फिकर ने कर, अपने काम का अजमे दिल लगा वहाँ माँ, दिल तो मैंने लगा लिया है, मंगर वो नाटक खिलना मुझे पसंद नहीं, माँ कालेज में तो बड़ी लगन से नाटक खेला करता था, अब क्यों पसंद नहीं यही तो मुसीबत है, माँ, वहाँ दिल लगने के बाद भी वो नाटक खिलने को मेरा दिल नहीं मानता खेर, बंबभई जाकर कोई तरकीद मिका लूँगा बास ना जलुआ मेरे सुलाय हमारे साम से होना दुआ, मैं तुमारे लिए थोड़ा लानाया था मालतीष, रमेश भीया, तुम इदर कैसे है? मिताजी आज कलकत्ते जा रहे हैं, दोजार दिन के लिए संशी, मामा जी कलकत्ता गए और आज के लिए मैदान साथ तब तो जरूर कोई पार्टी जमेंगी हाँ, कल्धी बहुत बड़ी पार्टी बहुत बड़ी पार्टी, इन्हें देखने के बाद हुई है या पहले से खुए जी, जी मैंने ही आज सकूंगी, घपराओ नहीं गोरी लड़कियों के मामले में जरूरत से ज्यादा शरीफ हैं यह पार्टी दिन में होगी, आईये लो मुझी नहीं, आंटी का डर्टी? मुझी आंटी का कोई डर्टी नहीं, फिर भी मैंने ही आ सकूंगी मालती आपके साथ होगी, फिर क्यों इंकान? जुरूर आंटी से डरती हैं आपके मैंने कहना मैं आंटी से नहीं डरती, मैंका जुरूर आउंगी तर तर रुमिष भीया, कल मिलेगे जल्दी जल्दी? दो जिन्ठी होगी यहां बड़ा जालिम था कौन? जिसने घरी बनाई था उससे भी जालिम था कोई और? कौन? जिसने फर्स बनाया मुझसे भी जालिम था कोई और कौन? जिसने दिल बनाया फिर कप मिलोगी? अप मिलोगी आंटी का डर है? जी नहीं जुरूर है जभी तु मिलने से इंकार कर रही हो मैं कहती है मुझे आंटी का कोई डर नहीं पिकली तुमिलोगी Luna Hello Nina Hi Pickles Nice to see you Nina कौन है ये लोग? Aunty Luna Vinoo Zakia मैं पूछती हूँ जे लोग यहां आएं कैसे? Easy old lady easy Bata viz इस हर ब्लॉद प्रेशर आल्राइट नीना? मेडम, बात दरसलिये के हम सब नीना के बहुत पुराने दोस्त है नीना न यहाने कामें लेटर भी लिखा था आप दुनों का हमारे साथ ही ठरना होगा ठरना तो एक परप्रा तुम लोग नीना से मिल भी न सकोगी समझें, लेकिन आंटी आपने शायद मुझे तो ना पहचाना होगा मुझसे बात करो, क्या चाहते हो तुम? जी, चाहता हूँ, इम है क्या? और आपको भी, मैं चाहता हूँ, कि आप दौनों मेरे साथ चले मगर तुम वो कौन? मैंने पहले भी कहीं तुम्हें देखा और शायद आपने मुझे कहीं पहीं पहीं मुझसे बात करो जी मेरे मतलब है कि आप लोगों ने मुझे कहीं भी नहीं देखा है मेरे चाचा जी को देखा है प्रोफेसर सहाब, पोटल में बीमार पड़े है बीमार पड़े है? क्या बीमारी है? जी, घबरात की बीमारी है देखियो न, आप इदर आईगे है उदर कपकपी शुरू हो गई है सावान आने में देर है चलिए, चल की चाय पीए चलिए, पहले तो कभी नहीं मिले फिर हमें पैचान कैसे लिया तुमने? जी, चाचा ने बताया था के प्लेन से दो देविया अकेली आएंगी बाकी जितनी देविया आएं उनके साथ देवता भी थे हम तुम्हारी शकल तुम्हारे चाचा से बहुत मिलती है जी, बिलकुल, फर्क सिर्फ दाड़ी का है चलिए, मैं बिल देखे आता हूँ ये रहा आपका कमरा सावान दो रखतो चलिए प्रोफेसर सापका कमरा कौन साथ? ये साथोला कमरा, number 48 आप लोग बहुत थक गए होंगे, जाकर आराम केची नहीं, पहले मैं उन्हें देख लू रात भर तडपते रहे वो, लोटन कबूतर की तरह सबेरे सबेरे आँख लगी है, सोने दीजे उन्हें दो घंटे से तो तुम हमारे साथ हो, शाह जाग गए हो अब तक ये नहीं, मैं उनकी मजबूरियां जानता हूँ, वो जाग ही नहीं सकते पर देख लेने में क्या हर्ज है मैंने कहा था ना आपसे, बेचारी रात भर तडपते रहे, लोटन कबूतर की तरह, आईए चलिए, जाग जाएंगे, आईए आप लोग अपने कमरे में जाकर आपना सामान लगरा जमाइए, जब तक मैं टी और बिस्केट्स भीजवाता हूँ आवनी ना ठीक है, ठीक है? शाबज, वरी गूद, वरी गूद ये लोग, बोदूसर का सामट गयन? ये सर्थ, ये सर्थ, ये सर्थ हुर। ये सर्थ, और ये सर्थ, बौदूसर का ढौद, ये सर्थ हेलो सीता देवी जी मैं बोल रहा हूँ जी मैं हाँ अभी अभी जागा हूँ वो मेरा नौजवान भतीजा है न परीतम पड़ा ही पाजी है इतनी जोर से दर्वाजा बंद किया के मेरी आखी खुल गई परीतम ने तो आपको बताया ही होगा जैसे ही मैं यहाँ पहुंची फॉरन आपको देखने आई थी कमरे में जी हाँ उसी से पता चला के आप लोग पहुंच गए है सफर में कोई आ करवट बालिके करवट बदलने लगा के फोन छूट गया हाथ से तो अब्यत से अदा खराब है क्या संभलने लगी है बालिके अब संभलने लगी है क्या हुआता परफेसर साहब आपने बात बीच में ही जैसे ही यह आइफोन हाथ से फिसल गया आपका बतीजा कहा है नीचे भेईद्य है मैंने उसे नौजवान है न, समझी न आप जी हां जी हां अच्छा ही किया आपने वैसे लड़का बड़ा शरीफ है मैं तो यहां आते ही बीमार पड़ गया था बड़ी मदद की उसने मेरी कोड जाना, वकील से मिलना सारा काम किया है उस नौजवान ने अच्छा, पर आचानक क्या भीमारी हो गई आपको मयादी बुखार मालूम होता है टाइम पूरा होते ही उतर जाएगा उसके लिए तो अभी वक्त है सामान मगारा भी तो खोलना है आप लोगोंने ओ तो नीना कर लेगी आपकी तबियत ठीक नहीं कोई ना कोई आपके पास भी तो होना चाहिए जाओ नीना, तुम सामान लगा आपके, आपके ओंए क्या हो रहा है आपको? क्प खाहिए छाहिँ में कंबल लपिट जेती संच चुचा पड़ेगा ही आप खाहिए खाहि глуб 것이 आय, मर गया, मर गया, मर गया अज गया काम से, जल्दी से चाय बना दीजिए आय, बच गया, बाल बच गया दीजी चाय जी नहीं, अब इसकी कोई जरुवत नहीं जाओ जाओ, अपना काम करो, जो करना है फोरण करो पी भी लीजिए ना ना, अब रहने दीजिए वैसे भी गर्मी के मारे जान निकली जा रही है आपको तो पसीने छूट रहे है, लाइय में पोच देते ना, ना, डॉक्टर ने कहा, जितना पसीना निकले उतना ही अच्छा है मेरे पोचने से पसीना निकलने तो बन नहीं हो जाएगा लाइय में पोच तो वे, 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 अब क्या होगे? कपकपी, फिर से कपकपी शूरू होगे वे, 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 वे आप लोगों को कोट फॉरन पहुंचना है लेकिन आपको इस हालत में छोड़कर? कोई पास होता तो अच्छा ही था, देखिये, आज कोट में सिर्फ एफटोवेट दाखिल करना है, नीना के ली भी जा सकती है यहने हम दोनों को जाने की जरूद महीं? जी नहीं, दोनों में से कोई भी एएग जा सकता है और फिर नीना को कोई तकलिफ नहीं होगी, प्रीतम जो साथ रहेगा प्रीतम? जी नहीं, मैं खुद जाओंगी मैं भी चलती हूँ आंटी, तुम यही रहो, प्रोफेसर साब के पास जल्दे जाएगा, कोट का वक्त हो गया है, प्रीतम इचे आ चुका होगा मो क्यों फुला लिया बालिके, प्रीतम के साथ जाने नहीं मिला, इसलिए जी नहीं तो, आपके प्रीतम से मुझे क्या? तो फिर जा देख भालिके, शायद तेरे कमरे का फोन बज रहा है जाएग, शाबाज शाबाज, शाबाज अब देख, मेरे टेलिफोन का नंबर उनके टेलिफोन नंबर से मिला दे हलो, येस, किसे बात करना चाहते हैं? अलो, पिगल्स, आइसे, स्वीडी पाच कौन? विनोट, तुम्हारी आवाज को क्या हो गया है? जोकाम, डियर, जोकाम Not at all, not at all बुडिया की बातों का हम लोगने कोई बुरा नहीं माना देखो, हम लोग सेंट्रल पार्क पर तुम्हारे इंतजार कर रहे है फॉरण चलियाओ मैं नहीं आ सकती विनोट Oh no, आंटी तो बाहर गई है लेकिन कोई और भी है यहाँ पर Professor, बुड़ा बीमार है नेंती गोली खिलाद बुड़े को और खिसकाओ वहां से No no, तुम्हे आना ही पड़ेगा हम लोग सब तुम्हारा इंतजार कर रहे है Professor साब, Professor साब क्या है भालिके वीनोट का टेलिफ़न था वो वीनोट का? जी हाँ, मेरे फ्रेंड्स मेरे एक जिगा इंतजार कर रहे है मैं मिला उन से मैं बहाँ जल्ला उटा हूँगी Professor साब प्लीज, मेरे बच्पन के साथ ही है वो सब अच्छा भालिके, अच्छा परिस्ताडी की लाज रख लेना साब फॉरण जा और तुरंत लौटा रख चेंज करकी दो मिनेट में चली मैं सुन तुन नट डिस्टर्ब का बोर्ड दरवाजे पर लगा देना जारा पड़ी नेंदा रही है अच्छा पर देख अधी हाग चाहँ वहाँ ड्तवक की अच्छा अच्छा उन्पाद एंपाद एंपाद तुन रही है कि वादन वाद है मैं कपता तुम्हा इंतजार करने है मैं पेट फूजा करने गया है जी आ वैजिए ज़िए कदाओ पकीर साफ हलो मिस्ट्र पीक साम आप शिता देभी दूट और दू दू अ हाव जी रáng अपर अभी जिन्दा है मिस्ट्र पीक ताम आपको एफिदेटों साथ लाए है ना जी आप बिल्कुल लाए हूँ वो तो मैं घर ही छोड़ाया हूँ गजब क्या सब आपने आज तो आफाइर करने बहुत जुरूरी है कोट तो भी काफी देर तक बैठे की ना आप आराम कीजिए मैं अभी लेकर आता हूँ आराम कीजिया इनका ख्याल कीजिए का मैं अभी आया हूँ नेना तू यहां जहां तुम वहां हम तो क्या आंटी होटल लॉट गई उन्हें मैं कोट में जाम कराया हूँ लेकिन तुम यहां पर क्या कर रहे हूँ पहले यह बताए कि आप यहां क्या कर रहे है मैं तो तुम्हारे चाचा जिसे पूछ कर रहे हूँ ओ, लेकिन आंटी को तुम मेरे बारे में कुछ बताओगे तो नहीं न, फिलहाल तो यही इरादा है, बता दोगे, देखो, अगर तुमने बता दिया, तो तुम्हारे चाचा फ़रण नौकरी से निकाल दिये जाएंगे, मैं भी यही चाचता हूँ कि बुड़ाउग बहुत किस मुसीवत से आजाद हो जाएंगे, क्या, अगर आंटी ने मुझे भी घर से निकाल दिया तो, तो मेरा घर हाजिर है, जनम-जनमांतर के लिए अडवांस बोकिंग कर लीचे, जरा ठहे रो, जरा ठहे रो, सदा मेरे दिल की, जरा सुनते जाना, खुली पलक में जूटा गुसा, बंद पलक में प्यार, जीना भी मुश्किल, मरना भी मुश्किल, आखों में इकरार की जलकी, होटों पे इनकार, जीना भी मुश्किल, मरना भी मुश्किल, जिस दिन से देखा तुम को, तुम लगे मुझे अपने से, और आंके रहे आँखों में, एक मन चाहे सपने से, समझ ना आए क्या जीता मैं, और गया क्या हार, जीना भी मुश्किल, मरना भी मुश्किल, खुली पलक में जूटा गुसा, बंद पलक में प्यार, जीना भी मुश्किल, मरना भी मुश्किल, तुम प्यार छुपा के हारे, मैं प्यार जता के हारा, अब तो सारी दुनिया पे, अब तो सारी दुनिया पे, जाहिर है हाल हमारा, पहुच के इस मनजिल पे लोटना, अब तो है दुश्किल, जीना भी मुश्किल, मरना भी मुश्किल, खुली पलक में जूटा गुसा, बंद पलक में प्यार, जीना भी मुश्किल, मरना भी मुश्किल, इसे मेरी बात न समझो क्या बनता है बात बना के कुछ कहना था मेरे दिल का कुछ कहना था मेरे दिल का जाता हूँ वही दोहरा के ना हो यकी तो पढ़ कर देखो आँखों में एक बार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल खुली पलक में जूटा गुसा बंद पलक में प्यार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल आँखों में इक रार की जलकी होटों पे इनकार जीना भी मुश्किल हर मरना भी मुश्किल जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल यहां क्या कर रहे हो तुम एफिडिविट लेकर कोड पहुंचने वाले थे ना जी गया था, वहां पता चला कि आप निकल चुकी है बस आप के पीछे पीछे चला रहा हूँ आखिर कब तक इंतदार करती है तुम्हारा वकिल ने मामला कल पर टाल दिया इधर लाओ वकागदा जी मैं प्रोफेसर साथ से तुवारी शिकायत करंगी ठेरी ठेरी शिकायत शाम को हो जाएगी देखिए प्रोफेसर साथ सो रहे है सो रहे है? तो तुपर नेना कहा है? नेना? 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 नेना नेना नेहीं अपने कमरे में कमरे में नहीं तो फिर प्रोफेसर भी नहीं है दोने लापता है लापता है? ओ, डॉक्टर लोटन कभूतर वाला दर्द उनको डॉक्टर के पास ले गया होगा किस डॉक्टर के पास? मैं पता लगाता हूँ आप अपने कमरे में जाके इंतिजार कीजिए नहीं मैं इसी कमरे में इंतिजार करूँगी इसी में? मर क्या? जाओ खड़े-खड़े मूग क्या देख रहे हूँ जी, जाराओ यह चला आ गही है आप? जी जी बत से पहले चलिये हैं यह खड़े दो गड़ इदो देखो प्यूटफुल जो कपड़े पहने हैं उसकी जुरूद नहीं जी यह पहनली जी मेरा वक्त बर्बाद नहीं कीजिए आपकी एजंशी को एक मिनट का एक रुपया दे रहा हूँ आज शाम तक मुझे यह तस्वीर भी खतम करनी है ओ तस्वीर जा यह बातरूम जाके कपड़े बदर लीजिए बातरूम इस तरफ है मेरा यह बातरूम झाल झाल अपने कपड़े कहीं रख के वहीं खड़ी हो जागी अमें लोन्री साम मेले कपड़े दिने बात्रूम से ले लो आच्छा साम यह साथ कपड़े हैं साम हाँ ठीक है अरे वो लड़की कहां गी लड़की जब मैं बात्रूम में जारा था साम हो तो बार की तरफ जारे बाहर मेरे कपड़े मेरे कपड़े लेके भागी चोड़ चोड़ मेरे कपड़े लेके भागी कपड़े राजस्थानी कपड़े घागरा चोली फोटल से बाहर नहीं के तुम की तरफ देखो में ताब में ताब में ताब मेरे कपड़े है में ताब क्या? मेरे कपड़े कोई नी कोई जाओ में जाए में जाए लड़की देखी कहा है छुपा रखिये में काम हैंदा कुण अपना छोड़का कुण काम ने एक लड़की के पेचे दीवाने अरे बिगरता क्यों है भाई अपना काम कर बस काम कर काम क्या कहाई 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 अरे बालिके, कहां गई थी तू, नौकरी खत्रे में थी, बीमारी की हालत में कम्रे से भागना पड़ा, तुझे डूढने के लिए कहां कहां दोडा, है मेरा दिल, लोहार की धौकनी बन गया है मेरा दिल. आप तो मैं थग्या हूँ, मुझे उठा के ले चल आपको? मैं उठाओ? अरी तो ट्रॉली में ही ले चल जल्दी कर, मेरा दिल लोहार की धौकनी बन गया है, अरे चल भी मर गया, मर गया, लोहार की दौकनी हो गया है, मेरा जिए कहांगे इसे तुम लोग? डाप्टर के पास डाप्टर के पास? है राम, क्या हुआ? कप-कपी, फिर से कप-कपी नेना जाओ, अपने कमरे से कमब लियाओ लाओ, अंदर में, समाब लाओ, लाओ समय लाओ, समय लाओ चुप भी रहिए, उदर पी तर मिचारा भी परेशान हो रहा होगा आपको ढूंढ़ ढूंढ़ ना जाने कहां भटकता होगा इतने सारे हाँ, तभी आपकी हुंहुं बंद होगी हाई रे बुढ़ापा, अब तो एक मुसीबत बन गया है देखिए, आप लोग जब से आये हैं आराम नहीं किया जाये, जाये आराम कीजिए प्रीतम आता ही होगा मेरी तेकबाल के लिए मैं आपको अकेला नहीं छोड़ सकती नेना बेटी, तू जा, आराम कर अब तो बुढ़ा पावा कई एक मुसीबत बन गया है मेरे लिए चलिए हटिए, ऐसे बुढ़े भी कहा हैं आप वे, वे, वुँँ… वांटे हुआ बुबाप बुआ बुबाप झाल, ओमूल मुला प्रेम नगर में बनाऊंगी घर में तज के सब सब प्रेम नगर में बनाऊंगी घर में आओ बाली के, आओ आज तो आप अच्छे बले नजर आ रहे हैं प्रोफेसर साब मुझसे बात कर, मुझसे बाहर मुड मुड के क्या देखती है किसी का इंतजार है क्या जाइए जाइए अब हम आपको अच्छी तरह पहचान गई है क्या कहा जो आप नजर आते हैं न दरसल वो नहीं है आप तो फिर अजी बनिये मत, बड़े छुपे रुस्तुमें आप हमारी आंटी ने आजकल चुडे में फूल लगाना, बाल काले करना किसके लिए शुरू कर दिया है हम अच्छी तरह समझते हैं बस यही समझे तो है क्या कहा आंटी चुडे में फूल मैं आज कैसी तबीत है आपकी ठीक है बिलकुल ठीक है कल जो मैंने आपके देख भल की यह सब उसी का नतीजा है जी उसी का, बिलकुल उसी का वरना बीमारी को इतनी जल्दी ना छोडता हूं मैं क्या मतलब मेरा मतलब है कि बीमारी मुझे इतनी जल्दी ना छोडती प्रेम नगर में बनाओंगी घर में तज के सब संसा प्रेम नगर में नीना जी अंटी जी कोड का टाइम हो गया है चलो चले अगर आपकी तप्रेट ठीक हो गई हो तो आप भी चलिये ना यह आज ही तो उठे आंटी इन्हें आराम करने दीजे मिस्टर पीता माते ही होंगे वह हमें छोड़ाएंगे कचहरी अरे अब मैं उस लफंगे को कभी साथ ना जाने दूंगा कली एफिडेविट गुम कर दिया था यह कचहरी का मामला इन लॉंडों के बास का रोग नहीं है चलिये मैं चलता हूं मिस वर्मा आपने अपनी छड़ी नहीं ली जी दरसला वो एक बोस्ता मालूम होने लगा है आये चलिए कर दो जी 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 आजी के प्लेंगी जी जीजे बिल गई जी क्यो कब जाता है जी कोई जी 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 आज हम केसे जा सकते हैं? क्यों नहीं जा सकते? प्रफेटर साथ प्रफेटर साथ प्रफेटर साथ को अपने वजीजे भी तो मिलना है इतने जिरुट को मिल रहों मैं उसलफ आपगे अब और क्या हमें लाओ हम आजी चलेगे चलिए मैं आपका बें चुका दूँ मड़े पर्थर दिल जाजा है अब ने भातीजे से भी नहीं जा रहे है उसका को जरावे खयाल नहीं तो क्यों इतना खयाल कर रही है उसका? भातीजा वो मेरा है या ते रही है? यह कह रहे है आप वो मेरा बोल तेरा कौन है वो लफंगा? वो लफंगा नहीं है आप तारी के तारे बुरे चोटों को इतना गलत क्यों ना बचते है मैं क्यों लफंगा नहीं है ओए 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 बाली के तो उस आवारा की वकालत जो गवानि के और दो कामाूला होगदा होदा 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 झाल भौसए उकाले यगजा चाले हुकाले कर दो आवाज देके हमें तुम भुला मुहापत में इतना नहम को सचा आवाज देके हमें तुम भुला मुहापत में इतना नहम को सचा अभी तो मेरी जिल दे है परेशा कहीं तो मेरी जिल दे है परेशा कहीं मर्क हाँ तुभी नपरेशा दे की तरह से नहम को जलाओ मुहापत में इतना नहम को सचा आवाज देके हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचा मैं सासों के हर तार में छुप रहा हूं मैं सासों के हर तार में छुप रहा हूं मैं धड़कन के हर राग में बस रहा हूं जरा दिल की जानब निगाहें जुकाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ आवाज देके हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ नहांगे अगर हम तुरो तेर होगे नहांगे अगर हम तुरो ते रहोगे सदा दिल मता मल्की जोते रहोगे जो तुम पर मिता हा उसे ना मिठा मुहापत में इतना नहम को सचाओ आवाज देके हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ आवाज देके हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ तुम? जहां तुम? वहाँ हम तुम मुझे इतना क्यों सचाओते हो? अब मैं तुम्हें कभी नहीं सचाओ प्राम तुम्हें से कभी दूनेंग जाओ कि ना? कई चन्मों तक नहीं लेकिन मैं कुछ देर के लिए तु जाना ही पड़ेगा वह आवाज सुनी? किसी मोटर के हान की आवाज है उस हान की आवाज के पीछे युके एक बड़ी कड़कदार आवाज वाली है आवाज वाली? नीना, मैं तुम्हें सब कुछ बता सकता हूं तुम्हें सब कुछ समझा सकता हूं लेकिन उन्हें नहीं बता सकता हूं आज में बाकसी में तुम्हें सब कोई बता हूँ, तुम्हें सब कोई समझा, मैं इन ददार करें बस माँ अरे एक लड्डू और खाले न माँ लड्डू खाने का बग गुजर चुका है अगर एक बज़े तक मैं वहां पोस्ट आफिस के नुकर पर नहीं पहुंचाना तो बुडिया भगार मुझे लिए यही वहां से लौट जाएगी लेकिन उनने यहीं क्यों न बुला लिया किस मुझ से बुलाता माँ, वो ठहरी मालकिन नौकरों को सिर्फ नौकरों वाली शकल में देखने की आदत है उन्हे बड़ी मगरूर बुडिया मालूम होती है बस पूछ मत मा, मैं हाथ दोके भी आता हूँ Mr. Peetam Yes, Doctor आपकी मार करीब अच्छी हो चुकी आप उन्हें जल्दी ही ले जा सकते कब तक यही कोई इक दो-तीन अफ़ तुम है Thank you, Doctor. Thank you तब तर मैं कोई न कोई इंतिजाम कर ही लूँगा ला मा, कोटला ये नीना कौन है, बटा? नीना? लेकिन तुम्हे कैसे मालू हुआ मा? इस ख़त से ओ मा, ये ख़त, ये बात है के पढ़ लिया तुमने? हर एक लवस मैं चला मा, बहुत देर हो रही ये सुन तो ओ लड़की पसंद है तुझे ये सब तुम्हारे लिए है मा घर कर सारा कामकाज तुम्हे करना पड़ता था न अगर उनको सब कुछ पता चल गया तो क्या पता चल गया है? यह हमारी बात है नीना तो खेर मान जाएगी मा लेकिन उसकी आंटी बड़ी जबरदस डिक्टेटर है उस सूली पर चड़ा देगी मुझे मजाल है उसकी लाखों में एक है मेरा बेटा वो कभी ना नहीं कर सकती मा खुद चल कर उससे बात्चित करूँगी ना मा ऐसा घजब ना करना जब कोई तरकीब निकल आएगी मैं खुद अरे क्या हुआ? वो बुड़या की गाड़ इधर आरी मा मैं चला, मैं चला मा अरे सुनतो, प्रितम ओ प्रितम अरे आंटी कहा है? आप ही को देखने गया है सैनेटोरियम में अरे पापरे आज यहाँ एक प्रोफेसर साहब जी हाँ अब यह भी गया है आपकी गाड़ी की तरफ बेटा है वो मेरा आपका बेटा? जी हाँ तज्यू क्यों हुआ आपको? आपके उमर ज्यादा तो नहीं मालुम होती यह तो सब यहाँ के इलाज का आसर है बहुत अच्छा सेनेटोरियम है यह जी आये आये, अंदर आये न बैठिये मेरा बेटा आपकी बड़ी तारीफ कर रहा था अच्छा? जी हाँ, कह रहा था आपके हैं उसे हर तरह का आराम है बड़े अच्छे हैं प्रोफेसर साहब पसंद हैं आपको बड़े शरीफ हैं वो सब लग उने बहुत पसंद करते सच मुझ बड़ा ही भोला है मेरा बेटा खामखा आपसे डरता है मुझसे? जी, शादी की बातचित करने के लिए शादी? जी हाँ, उसने मुझे आज ही बताया कि आप ही की मरजी पर सब कुछ है अगर आप मान जाएं तो वो शादी हो सकती है जी, मैं जी, मैं चलू सुनिया तो सुनिया तो आपने मुझे अपनी मरजी नहीं बताई आप आज से मुझे आप ना कहा कीजी अजी, पुड़ी आएं नजर से राएं इस तरह कहा भागे जा रहे जी, जी आईये तो चरह, कारी में आईये जी, जी जी बड़े वो हैं आप जी बुजदिल भी हैं आप जी हाँ मुझे तो आज तक छुपाते रह लेकिन माजी ने मुझे सब कुछ कह ली सब कुछ? जी हाँ, सब कुछ देखिए मैं अपना कुसूर मानता हूँ शर्म है याँ आपको? जी, शर्म तो कई महिनों से आ रही है जूटे कहीं के बेशर्म बनके माजी के सामने सब कुछ कह डाना अच्छा? बना मतू मैं तो शर्म के मारे गड़ी गई वो हमारे बारे में क्या सोचती होगी? क्या? मुझसे मेरी मर्जी पूछने लगी मैं तुम्हारी तरह बेशर्म थोड़ी हूँ जो जट से हां कहते थी किस बारे में? कुछ तु शर्म करो ट्राइवर सुन लेगा आराम से बैठो न प्रेम नगर में बनाओंगी घर में तजी के सबसंसा गली ओगो डोलर जाओ वाँ बहुत दुनी काम है आप लोग चलिए मैं अभी आता हूँ मगर पहां जा रहे हैं अभी आता हूँ टी तम होता है बची होता है जी मैं तो दिलों से खेलने की आदध हो जिसे उससे लाओ ना लगा बच्ची वो खिलाडी तेरे प्यायर को पंक्चर फुटबॉल की तरह ठुकरा चुका है नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता होता है बच्ची होता है इस जनम में तो सटक गया वो तेरे हाथ किसी दूसरे का हाथ थम लिया है उसने ऐसा ना कहिए प्रोफेसर साहब ऐसा ना कहिए है तेरा दुख मुझसे देखा नहीं जाता एक चाहने वाला पती चाहती है न तू तो फिकर ना कर उस सेवा के लिए मैं हाजर हूँ रफेसर साहब कैसी बाते करते हैं आप सीधी बात है बच्ची सीधी बात है आखर उस लफंगे और मुझ में फरकी क्या है सिर्फ इस दाड़ी मुझका तो तेरे लिए उसे भी साफ कर दूँगा शर्मानी चाहिए आपको मुझे नहीं पता था कि आप इतने गिरे वे निकलेंगे नीना, सुनो तो, नीना तुम? छी, हम ठोके बास 420, लोफर, आवारा कही के? सारे के सारे टाइटल तो गिनवा दिये प्यार से भी एक बार नाम ले लो छोड़ दो मुझे अम मैं जिन्दगी पर तुम्हारा नाम नहीं लूँगी तुमने हम सबको दोगी में रखा क्या करता नीना दो बातों ने मुझे मजबूर कर रखा था एक तो मेरी बेकारी, दूसरी माँ की भीमारी सच मानो नीना, जिस दिन माँ ठीक होकर सैनेटोरियम से निकलेगी उस दिन मैं तुम्हारी आंटी को सब कुछ बता दूँ मैं पूछती हूँ, इससे पहले मुझे क्यो नहीं बता दिया अब तक मेरे जजबा से खेलते क्यो रहे राज जब तक राज है, सिर्फ अपनो को ही बतलाया जाता है जिस वक मुझे यकीन हुआ कि तुम मुझे अपना समझती हो, फौरण तो तुम्हे बतला दिया मैंने तुम जैसे धोगे बास को, मैं कभी अपना नहीं समझ सकती फिर रोने लगी, आजकल तुम बहुत बोड़ करने लगी हो अब आओ भी, मुझे देर हो रही है अब क्या करेंगे? करेंगे कुछ, एक दो दिन में बताऊंगा का हूँ? रीता अच्छ, रीता में जाओंगा अच्छ कौन था वो? बोलो, कौन था वो? रमेश रमेश देखो रीता मैं महबब के खिलाफ नहीं हूँ लेकिन उसके भी कुछ ठंग होते है शहर से इतनी दूर इन खंडरात में मिलना लोग तुम्हारे चालचनल के बारे में क्या सोचेंगे? शहर में उससे मिलती, तो आंटी को पता चल जाता अगर तुम्हे आंटी का इतना डर है तो फिर इस लड़के से मिलती ही क्यों हो? मैं आंटी से नहीं डरती रमेश का भी यह ख्याद है कि मैं आंटी की डर से उसे मिलना नहीं चाहती मैं कहते मैं नहीं डरती आंटी से तुम आंटी से बहुत डरती हो, रीटा इसलिए जिद में घलत हरकतें करती हो उस लड़के से मिलना जुनना छोड़ दो मुझे वो लड़का अच्छा नहीं लगा क्यो? इसलिए के उसे तुम से सची महपत नहीं अगर होती तो मुझे देकर तुम्हे छोड़कर भाग नहीं जाता जा जाओ, कॉलिए लोड़ जाओ आएंदास लड़के से ना मिलना आजकल की लड़कियों से जब तक सक्ती ना बरती जाए वो सीधी रहा पर नहीं आती जरूरों से जादा सक्ती की जाए तो लड़किया बिगड़ भी जाती है रीटा और निना बच्ची नहीं है, समाज़दार हो चुकी है शादी ब्या के काबिल है, कुछ उनकी मर्जी का भी ख्याल रखना चाहिए हर्गीज नहीं, उनकी शादी उनकी नहीं, मेरी मर्जी से होगा और निना के लिए तो मैंने लड़का विताय कर लिया क्या, कौन है, कौन है, किस है, किस है मैंने सोचा, दो खानदानों का मेल हो, तो पूरी तरह से क्यो ना मैं समझा नहीं, किस खान्नार का लग्का है वो? बुद्धु के ही, पृत्तम है वो लड़गा, समझे? सच मच, सच मच, नीना की शादी मुझ से हो रही तुम से? मेरा मतलब है, मेरे भती ये पृत्तम से, पान अच्छे, पान अच्छे पान अच्छे लेकिन मानता जाएगा न वो? अजी वो क्या? उसका चाचा भी मानेगा पान अच्छे पान अच्छे पान अच्छे सोलना गष्टी शोजुन से, नाकुूरे सोलना गष्टी शोजुन से, नाकुरे जी आंतामा, इयांब यैमा, उंगे जाना, यांचा फीत्त, किसे लेकरे हो? उर्पाना थाव सुच्छे अनमान निच्छे पान आच्छे सीच्छ को कहीं नेखा? जी हाँ, वो अभी नीचे टेकरी की तब जा रहे थे इस वक्त यहाँ क्या कर रही हूँ उस लड़के से मिलने आई होना मेरे मना करने पर भी उस आवारा लड़के से तुम्हारा मेल जोल चारी है अब तक मैं क्या करूँ परफेसर साब रमेच से मिलना बहुत जरूरि है मरे लिए आप नहीं जान्ते बहुत जरूरि है मना वो कुसे नहीं मिलता जहां गय बुलाते तो मिलने नहीं आओ मैं सब ठीक़। मैं सब ठीक़। प्रोफेसर सहाब यहां क्या कर रहे है आप दो लोग चलीने आप हाँ सब लोग आपका इंतिजार कर रहे है अहां आईये प्रोफेसर सहाब यहां आईये आया अभी वाद हामोश, आप लोग जरा शान्त हो जाएए, आप लोगों को ये जानकर खुशी होगी, कि बहुत जल्द मेरी भतीजी नीना की शादी होने वाली है और जिस लड़केशे शादी हो रही है, वो कोई पराया नहीं, अपने प्रोफेसर सहाब का भतीजा है वो मुझे भी कुछ कहना है, आप लोगों को ये जानकर और भी खुशी होगी, यहाँ जल्द एक नहीं, दो शादिया होने वाली है जी हाँ, दूसरी शादी, मेरी सहली सीता देवी और प्रोफेसर सहाब की ितम प्रोफेसर सहाँ दूसरी वोगों बाल्द और प्रोफेसर सहाँ दूसरी एम तूसरी नहीं तारी क्यों उतार दी? बात बहुत बढ़ चुकी है सोचता हूं तुम्हारी आंटी को जाकर सब कुछ कहता हूं उनका गुस्सा तो तुम जानते हैं अगर उनने तुम्हें घर से निकाल दिया तो तो मजबूरी है जाना है पड़ेगा अकेले जाओगे? तुम्हें कैसे साथ ले जा सकता हूं? अब मैं बच्ची नहीं रही जिससे चाहूं शादी कर सकती हूं कानूनन भी आंटी का मुझ पर अब कोई जोर नहीं कानूनन ना सही है लेकिन शराफ़त भी तुक जीज है जिस तरह का नमक खाया मासे ले तुम्हें इस तरह से कैसी? याना समय मुझसे मुझसे मोहबत नहीं एए मेरी आंखों में देखा पिरसे यही बात कहो कहो कि मुझे तुम्हें मोहबत नहीं कहो कहो, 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 कहो अच्छा बहला यहां बच्चों को पढ़ाने के लिए आया था क्यों तुमने मुझे तंग किया? क्यों मुझे बद्ला लेने पर मजबूर किया? आज उसका नतीजा देख रही है उदर तुम अपने दिल से मजबूर हो इधर मैं कोई हल नादर नहीं आता वक्त की साथ कोई ना कोई हल निगल आएगा पीता तुम अभी आंटी को असलियत मत बताओ मत बताओ शयाद तुम ठीकी कहती है वैसबी तक तक तुम दे छुपाना ही पड़ेगा तिरफ कल तक अरीटा को कोई ज़रूरी कांद उसके बाद मैं अलमान सी जल्दी है डाड़ी ये तो आपने देखी लिया है ये देखी नया डिजाइन घीरों का रमेश बाबू अचकन का ट्रायल ले लिजे मैंने आप से कहा था कि मैं शादी में अचकन नहीं सूट पहनूगा रमेश शादी में अचकन पहनोगे तुम जी पिता जी जी आज अचकन ही पहनूगा अच्छा तो चुकर-चाव करने की तयारियां कर रहा है हुजोसाबसाद है अजि आप कान हो तुम कहना कहा कर चाहते हो ये शादी नहीं हो सकती एक भूली भाली लडकी को धोका देखर ये लड़का कहीं और शादी नहीं कर सकता नहीं नहीं पिता जी बातिया थी कि मैं कल भी उसी जगह तुम्हारा इंतिजार करती रही, पर तुम ना आई, तर इस खाव मुश्पी वरना मेरी जिन्देगी बर्बात हो जाएगी, आज दो बजे जरूर आना तुम्हारी दीता, लीजिए, आप भी पढ़ लीजिए, मेरा बेटा दूर भागता है उससे, फिर होगी, पको मत, रोमेश की शादी वहाँ होगी जहां मैं चाहता हूँ, अब भी वगते, हिम्मद से काम ले, रीटा तुझे चाहती है, तु एक बार हिम्मद कर मैं जेखता हूँ, तुम दोनों की शादी कौन रोगता है, अरे ते आप ताप पी नहीं रोख सकेगा, तुम कामिल नहीं के रीटा तुझे प्यार करे, तुम दोनों से, बुजदिल आदमी है वो, निकम्मा, बिलकुल निकम्मा, अच्छा हो कि ऐसे निकम्मे के साथ तुम्हारी शादी नहीं हो रही, परेशान नहो, उसका ख्याल छोड़ दो, धीरे धीरे वक्त तुम्हें सब आज ही कल नहीं, अब में क्या दरू, क्या दरू, प्रीटा, वो इतनी बेहाल हो कि यहां से क्यों भागे थे, अपने मतलब की बात करो, यहां क्यों आये, ना खुद नहीं आया हूँ, मालकिन ने मुझे बेजाय, यह बताने के लिए कि आज दुपह की गाली से आपकी मां पहुंश रही है, मा, नहीं जी हाँ, मालकिन ने उन्ने खत लिखा था शायद, उसकе जवाद में उनका तार आया है, मालकिन ने लेने जा रहे है, आप रहे है तब तो क्या बात है, घबरा क्यों गये आप कुछ नहीं, मारकन से कहा देना कि वो ना चाहे, मैं खुछ जाके मा को लियाँगा प्रफेसर साथ, प्रफेसर साथ, रीता को क्या हुआ? रीता, ठीक हो जाएगी, गारी का वक्त हो रहा है, मुझे स्टेशन जाना लेकिन वो छील की तरफ क्यों भागी? छील की तरह? हाँ, बागलों की तरह बड़ बड़ा रही थी, कि जितने की देकार है नीना, क्या बात है? रीता भाग गई, छील की तरह, छील की तरह रीता देवी और प्रफेसर साथ में कुछ गरबड चल रही थी, मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है गर बाया? जो आओ तो? आओ भी रीता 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 मत्कूत, रास कुल सेगा एंटी झाजूफे अजूब अजूए एंटी इप दुरादे मैं प्तर्प लुह जबताइ है झाजूब आजू जबधिला पने आखड़ का प्या मूदेगर एंब भाजब पॉताव पाई सवापा पॉताव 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 कर लूर दोर्ट लूरी है ये प्यूदाने रहे हैं प्यूदाओ झाल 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 बेहाया, ले पढ़ इस खत को, वो सिर्थ तुझे ही नहीं, वीता को भी अपने जाल में फांसे हुए था, नहीं, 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 तो फिर पढ़ती क्यों नहीं, पढ़, वीता की लिखाई तो पैचानती ही हो न, इसकी हालत नाजोख है, नर्स, केस और भी सीरियस हो गया, र नहीं, रीता, मा बनने वाली है, जी हाँ, नहीं, नहीं, मैं मा दालूँ है, मैं मा दालूँ है, मैं मा दालूँ है, मिस हर्मा, आंटी, अरे, तेरे कपड़े तो सब भीगेवे हैं, तुम्जले ने स्टेशन के उन्हें आया, मा, बता न, चुप क्यों है, बताओंगा, मा, बताओंगा, कब बताएगा, आंकर रिसालत में कहां जा रहा था तू, चल, अपने घर ले, चल मुझे, घर, अब मेरा कोई घर नहीं है, मा, मेरी नौकरी भी जाती रही, आओ, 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 घर, अठी, अर्च, आउ, एकमेր, मेरा बेटे का दूरा बाक, अरु पार पलंते, मैं हलवादी झाद्वील, पलंते, उल्च, न, चुर, छुर दिया जो!! छोड़े, छोड़े मुझे, नहीं! मैं कैसी हूँ, छोड़े मुझे! नहीं! इस रावारा ने मेरे खांदार की इज़त बर्बाद, तेरी बहुन का माँ बनाया है इसे, छोड़े! क्या कहा आप? बिल्दार, क्या ये सच है? छूट है माँ, बिल्कुल छूट है और क्या जिरी छूट है, कि तू हमेशा से दपा देता रहा हमें, बुड़ामन के नोकर करता रहा हमारे जाए जूब क्यों है बटा, जो आप देना, तू तो तो कम दे समेंसा जिरो जिरोगागाा, वसी कि अबूब पर हाद दालाई इसनमा करता ''Tilpatrick sì, तोटाई इसनमा करता, जोगाँ, जोगाँ!! चिलिध झार, बुरिदी oros! बुरिदा! बुरिब ऑफ पर्मारो! बुरिदा! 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 जाये शम्हो क्या हुआ बेटा ये देवे कौन है मेरी माँ है जोड़ी जी जब अपने लवटों नहीं हुजारी जी आप इने समा लेगा तनक चिंता ना करो बेटा मैं तुम्हारे चर्णों की सबन खाके कहता हूँ मा तुम्हारे सानु जो कलंप मेरे नाम पर लगाया किया है जब तक मैं वो धोना लूँगा तुम्हारे सामने कभी नहीं आउंगा मा कभी नहीं भुम्हारे चर्णों की 100 भ Mason छुम्हारे चर्णों की 400 भ Reaper जब जढ ढंवारे चर्णों की 100 भरक पर अगार болम नीना जी कौन है ये जी ये नीना तु यहां क्यों आया है तु तो हमत आपने मुझ पर लगाई है न तरोसा वो इस बुजदिल की हरकत है मैं कहती हूँ वहां निकाल आई नहां से तेखिये न ये गुंडा जवाजा थी मुझे बाराज से उठा के लेकर आया गुंडा फर देख मैं तुझे लेकर आया कहां पहचान इसा पहचान रीटा सुन लिया आपने और आपका ख्याल था का मैंने आपके खांदान की इजद पर हाजाना इसके लिए आपने मेरी गुली मा को भी जखमी किया हाँ और बताईए जवाब दीजे दोके बाद कौन है माई या वो बकावाज याने जो तुझे प्रेम भरा खत लिखा मैं अपनी आखो पड़ चुकी और तुझ से बढ़के धोके बाद आपकोन हो सकता बुड़ा बनके तुने मुझे धोका रिखा जवान बनके एक तरफ मीना को अपने जाल में पास और दूसरी तरफ उसकी बहन रीचा को भी सुना तुमने रीचा ये इल्जाम जो मुझे को लगाया जा रहा तुम जानती कि ये जूट है इन्हें बता दो कि ये सब जूटा बता दो इन्हें पेशन को ज्यादा परिशान न कीजे दिमाग को शौक पहुचने की वज़े से जबान बंद हो गई इनकी रिटा की जबान बंद है रिटारी बोलो मैंने कहों नकीम की जबान बंद है तुम दोनो जाू यहाँ से कभे लहें है अगर ये पुस्तेली यहां से चला गया तो रिटा की जिंदगी हमेशकली तबाह हो जाएगी चाहते ही कहीं और शादी कर लेगा यह, जब तक मेरे तम में तम है, यह रीटा को छोड़का कभी नहीं जा सकेगा अनुमाल सिंग, बुलाओ से अपना प्रम को जेक लिया तो नहीं, तेरी वज़े से रीटा की क्या हालत है, हाँ पुकार, पुकार उसे, शायदो तेरी आवास सुनका चाहूं को ते, मैं कहता हूँ पुकार नहीं पुकार एगा पुकार पुकार उसे, बुलाओ से बुलाओ से बुलाओ से नाम ले उसे, मैं कहता हूँ पुकार नाम ले उसका पुकार पुकार गो, नहां मन नोस्कार! उकर! गो, कर. झी करसे! रंत रेचार! थकर! भकर! मैं कहता हूं, बुकाद खूर दोर जो कि दिने होग भी लगाए जहीना, क्या कहना चाती है आप जहीना, यह आबाला है तो के बाद लफंदा है तो कुछ भी है मेरा दिल जानता है और आप क्या है यह भी सुन लीजिए जलाद है आप, जलाद जलाद? तूनों वे मुझे जलाद का? एग बार नहीं, हजार बार का हूंगै अज आप मेरी बुढार नहीं रोक सकेंगी आप क्या जाने मा बच्चों का प्यार क्या होता है हुमारी मा नहीं इस दुनिया में सोचा था आप से मा का प्यार मिलेगा लेकिन मा नहीं जलाद है आप, जलाद, जिसमें आपकी भती जी को डूबने से बचाया, जिर्व उसी पर नहीं उसकी माँ पर पत्र बर्स वाए, वही बिला, इसकी माँ पर पत्र बर्स वाए, आज इस मुझ्दिल को लेकर आपके दर्मादे पर आया, क्यों, इसी लिए ना कि आपकी भती जी की जिन्दे की बर्बाद होने से बच्जा है, यह देखिए, देखिए कि उसके दूद्रे ऐसाद का मतला क्या दिया आपने, आपको आंटी कहते वे शर्माती है हमें, आज जी आंटी का शब्दाव हमारी दुमाद में कभी नहीं सुनेगी, ओमारी आंट जलाज जलाज है, जलाज जलाज, अनुमारी तुम्ये सुना? तुम्ये सुना? मेरी अवादी जी मजह जलाज कह रही हमेरी हमेरी जलाज, जलाज शीटा देवि आप जलाद नहीं, आप अपनी भतीजों की माँ की जगे हैं माँ, मैं माँ न बन सकी, मैं माँ न बन सकी जलाद, हर जा में रस्ते से, हर जा मैं माने, मैं माने सिता देवी, मैं आटी नहीं, सिता देवी मैं आटी नहीं, सिता देवी मैं आटी नहीं, सिता देवी मैं जलाद, मैं जलाद भूल जाएं निना की बातों को सिता देवी माँ कर दी जोने, आपकी बच्चिया है मेरी बच्चिया मु increased स्धिता दैय्वी मानी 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 क्या क्यों आपने माा बनने के लिए क्भी प्यार से एपनाया है उने कभी सिन्यसर लगा रहा है उने उनकी यतीमी कभी यहाँ सुबहाईएं आपने मैं जानता हूँ, मा कीसी होती तीबी की मरीज थी मेरी मा और मर्स हमेशा चुपाया मुझसे इसलिए कि बेकारी के आलों में हुलाद परहशान ना हो ये होती है मा सीता देवी मा ये होती है मैं क्या जानू मा क्या होती मैं मा नहीं हूँ मैं मा आप मा है सीता देवी मा है आप हर और अप मा होती है हर और अप में मम्ता होती है वरला क्यों तड़ रही है आप इस वक्त इधर आपकी मम्ता तड़ रही है अद उधर देखिए देखिए आपकी अनाग फटीजिया मेरे ये मात इतने खरीब होकर आप त Contain दूर क्यूँ नहीं मता को चाहने को मुझा जीजे सिता देवी आप माहें Türkiye को अपनी भरतीजों को अपनी की भीजे आप माहें descrição लड़ी इता जादी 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 ज जीवन देने वाली दू जग कुन देन वाली दू पर नामा ता जग शाली दू जीशित लगाना जीशित लगाना जीशित तू ए लड़के मेरी दो बेटिया है मुझे दो दामाद चाहिए चली धर, चल ऑपाई आएगा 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 पंदेगा हो कोई आए दो